पालक और गेहूं के आटे से आज हेल्दी tasty नाश्ता बनाएंगे। पाँच मिनट के अंदर तैयार होने वाले हैं। इतना आसान है बनाना, आपको देखते ही मज़ा आ जाएगा। सुबह के टाइम पे जब breakfast बनाना हो ना तो समझ में नहीं आता है कि क्या बनाया जाए जो सबको पसंद आए, पेट भर का नाश्ता हो और साथ ही साथ हेल्दी भी हो। तो चलिए बनाते हैं। Hello everyone, welcome to love kitchen. 300 gram लेंगे गेहूं का आटा। बड़े कटोरी के डेढ़ कटोरी जितना आटा हमने लिया है। आटा को इस तरीके से बीच में हल्का सा जगह करके बिल्कुल बारीक कटी हुई पालक के पत्तियां लेना है। पालक के डंठल इस recipe पे यूज़ हम नहीं करेंगे। अब इसमें थोड़े से हमने पालक, अदरक आधा इंच, तीन हरी मिर्च डाल के अच्छा सा पेस्ट बना लिया है। अब एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक। अब डेढ़ बड़े चम्मच डाल देंगे तिल। तिल सेहत के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं और तिल डालने से ना खाने में बहुत अच्छा टेस्ट करेंगे। बड़े चम्मच के डेढ़ चम्मच यहाँ पे हमने डाल दिया है गरम मसाला। जो भी फेवरेट गरम मसाला हो आप डाल सकते हो। एक छोटा चम्मच धनिया के पाउडर डाला है। बिल्कुल एक चुटकी जितना डाल दिया है हल्दी के पाउडर। अब सब कुछ एक साथ में अच्छे से मिक्स करके आटा के साथ गूंद लेना है। पहले से पानी बिल्कुल भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब इस टाइम 300 ग्राम क्योंकि हमारा आटा है तो तीन बड़े चम्मच हम लेंगे रिफाइंड ऑयल। थोड़ा सा साग बारीक कटी हुई हम और डालेंगे। यहाँ पे मैंने आधा गट्टी जितना साग लिया है पूरा 300 ग्राम के लिए। कुछ कुछ पालक में से ज़्यादा पानी निकालते हैं, कुछ पालक में से कम पानी आते हैं, तो उस हिसाब से पानी को यहाँ पे डाल के एडजस्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे मिक्सर के जार में जो हमने पालक पीस लिया था उसमें पानी डाला है और यहाँ पे वन फोर्थ कप जितना पानी यहाँ पे लगा है। छः बिल्कुल थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के इसे गूंद लेना है। तो चलिए आटा गूंदते हुए मैं थोड़ा सा बाहर का नज़ारा दिखा देती हूँ। आटा को हमने इस तरीके से गूंद लिया है। देखिए बहुत टाइट भी नहीं, बहुत सॉफ्ट भी नहीं। बहुत टाइट होता है तो फटने लगते हैं बेलते टाइम, बहुत सॉफ्ट होंगे तो बेलन में चिपक सकते हैं। तो बिल्कुल मीडियम इस तरीके से गूंद लेना है, जैसे कि इस टाइम मैं आपको छू के दिखा रही हूँ। तो चलिए अब इस आटा से हम छः बॉल्स बना लिया है, यानी कि छः लोइया इस तरीके से बड़े बड़े बना लिया है। अब सूखा आटा डाल के इसे बेल लेना है। बड़ा रोटी के साइज के जितना हमें बेल लेना है सूखा आटा लगाते हुए।
तो इस तरीके से जब अच्छा सा गोल एक तैयार हो जाए, उस टाइम हम क्या करेंगे, इस तरीके से फोल्ड कर देंगे, यानी कि मोड़ देंगे, जिस तरीके से मैं दिखा रही हूँ। चारों कॉर्नर को इस तरीके से फोल्ड कर देना है और चिपका देना है। और क्योंकि सूखा आटा लगा था तो इसमें अंदर से अच्छा सा लेयर भी तैयार होंगे। अच्छे से चिपका दिया है, ऊपर से थोड़ा सा सूखा आटा लगा के फिर से बेल देंगे। इस तरीके से बेलने से थोड़ा सा अलग लगता है देखने में और देख के ही खाने का दिल करते हैं। चाहे तो त्रिकोण शेप हो या फिर गोल शेप में भी बनाया जा सकता है, टेस्ट में तो कोई भी अंतर नहीं होंगे। तो चलिए इसी तरीके से बेल लिया है। बहुत मोटा भी नहीं बेलेंगे और बहुत पतला भी नहीं। तो देखिए ये है ना बहुत आसान। अगर सुबह के breakfast में आप बना रहे हो बच्चों के लिए ना, आप इस तरीके से डो को बना के एक एयर टाइट कंटेनर में बंद करके फ्रिज में रख सकते हो। सुबह बस इस तरीके से डो निकालो और अच्छा सा अपने मन पसंदीदा डिज़ाइन में बना के आप बच्चों को खिला सकते हो। हरा भरा पालक पालक की सब्जी खाने से अक्सर बच्चे नखरा करते हैं, इसलिए मैं बहुत सारा रेसिपीज़ आपके साथ आजकल शेयर कर रही हूँ जो पालक से बना हो। तो चलिए सारा पराठा इसी तरीके से हमने बेल लिया है। चलिए फ्राई करते हैं। गैस पे बिठाया है पैन, उसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। घी से बनाएंगे जिससे हेल्दी हो सके, गुड फैट होते हैं ना घी। तो अब इसमें चारों तरफ जिससे घी लग जाए इस तरीके से पैन को हिला देंगे। अब जैसे ही एक साइड अच्छे से फ्राई हो जाए, अब बिल्कुल आराम से हम पलट देंगे। पराठा को सेकते टाइम गैस का फ्लेम बहुत मैटर करते हैं, जिससे पराठा अंदर से एकदम पके हुए हो, ऊपर से हल्का सा क्रिस्पी हो, लेकिन अंदर से वो एक सॉफ्टनेस भी रहे। तो ये देखिए फ्लेम को पहले जब पराठा डालेंगे तो हाई फ्लेम में रखेंगे, उसके बाद स्लो फ्लेम में पका देंगे और फिर से जाके उसे हाई फ्लेम में करेंगे जिससे कि ऊपर से क्रिस्पीनेस आ सके। तो इस तरीके से ऊपर से हल्का सा और घी डालेंगे। अब इसमें घी के और पालक के खुशबू बहुत अच्छे आ रहे हैं। अब एक एक करके इस तरीके से फ्राई करते जाएंगे। तो देखिए बहुत लाजवाब, बहुत ही आसान ये पालक का पराठा आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे, क्योंकि हमने बहुत ही आसान तरीके से और हेल्दी तरीके से बनाया है। तो गर्मा गर्म पालक का पराठा ले लिया है सैलड और ले लिया है दही। तो दही होना पराठे के साथ तो और कोई चीज़ों की ज़रूरत नहीं होते हैं। आप चाहे तो अपने मन पसंदीदा कोई सब्जी से परोस सकते हो। अब पराठा हो और घी का खुशबू ना हो तो ये तो नहीं चलता है, तो ऊपर से भी थोड़ा सा घी डालेंगे। तो फ्रेंड्स आज के हमारे पालक का पराठा एकदम आसान तरीके से आपको कैसा लगा है, मैं आशा करती हूँ आज की recipe आपको पसंद आए होंगे। ऊपर से कितना ज़्यादा क्रिस्पीनेस है, अंदर से नरम है। तो ये देखिए फोल्ड करके आपको दिखा रही हूँ।
एकदम बहुत ही ज़बरदस्त मुलायम सा ये पराठा बहुत ही tasty लग रहे हैं फ्रेंड्स। तो इसे छोटे से लेके बड़े कोई मना नहीं कर पाएंगे। जिसे अगर पालक पसंद भी नहीं है ना तो वो भी खाएंगे एकदम चाव से। अगर आप भी रोज़ाना हेल्दी, tasty और नया नया रेसिपीज़ का मज़ा लेना चाहते हो तो कर सकते हो Love kitchen चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलते रहेंगे हेल्दी, tasty और यूनिक रेसिपीज़। पालक के नया नया रेसिपीज़ अगर आप देखना चाहते हो जो बहुत ही हेल्दी है और साथ में बहुत ज़्यादा tasty, तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहे तो देख भी सकते हो। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली recipe में। Tata bye bye, take care.